प्रेम तो क्या हजरत ईसा मसीह ने कहा है, सुई के इस छोटे से छेद में से ऊंट जैसा भारी भरकम जानवर गुजर सकता है, मगर ईश्वर के राज में दौलत का पुजारी कभी नहीं जा सकता, क्योंकि वहां दौलत का कोई मोल नहीं।
हालेलुया, आप सभी को जय मसीह की। दोस्तों, क्या आप जानते हैं सनी देओल के फादर जो कि धर्मेंद्र देओल हैं, उन्होंने प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार प्रचार किया। भारत के अंदर आप सभी लोग जानते हैं, भारत के अंदर शुरू से ही प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार प्रचार किया गया, प्रभु यीशु मसीह के वचनों के बारे में, प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताया गया। मगर दोस्तों, आज इस बात के बावजूद भी आप सभी लोग देख सकते हैं, भारत के अंदर बहुत से लोग ऐसे हैं जो प्रभु यीशु मसीह के बारे में सुनना भी नहीं पसंद करते। आज बहुत से ऐसे लोग हैं जो घरों में सुसमाचार प्रचार करते हैं, मगर दोस्तों उनके खिलाफ कार्रवाइयां की जाती है, उनके खिलाफ झूठे मुकदमे किए जाते हैं, उनको मारा पीटा जाता है। मगर दोस्तों मैं आपको बता दूं, बॉलीवुड के अंदर भी सनी देओल के फादर धर्मेंद्र देओल ने प्रभु यीशु मसीह के वचनों के बारे में एक फिल्म के अंदर दिखाया गया। तो दोस्तों वो वचन कौन सा था, हम देखते हैं।
प्रेम तो क्या हजरत ईसा मसीह ने कहा है, सुई के इस छोटे से छेद में से ऊंट जैसा भारी भरकम जानवर गुजर सकता है, मगर ईश्वर के राज में दौलत का पुजारी कभी नहीं जा सकता, क्योंकि वहां दौलत का कोई मोल नहीं।
तो दोस्तों जब हम बाइबल पढ़ते हैं, लूका 18 का 24, उसके अंदर हम पढ़ते हैं, यीशु ने उसे देखकर कहा, धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसे कठिन है। परमेश्वर के राज्य में धनवानों का प्रवेश करना ऊंट का सुई के नाके से निकल जाना सहज है। तो दोस्तों ये वचन जब बाइबल के अंदर हम पढ़ते हैं और यही वचन हमें उस फिल्म के अंदर दिखाया गया जो कि धर्मेंद्र ने इस वचन को बोलते हुए प्रभु यीशु मसीह के बारे में, प्रभु यीशु मसीह के वचन के बारे में लोगों को शेयर किया कि प्रभु यीशु मसीह का वचन क्या कहता है। तो दोस्तों सच में परमेश्वर का वचन महान है और परमेश्वर ने भारत के अंदर भारत के लोगों से शुरू से ही प्यार किया और अपने वचनों को अपने लोगों तक पहुंचाया। मगर दोस्तों आज परमेश्वर का वचन सुनने से लोग कतराते हैं, परमेश्वर के वचन को सुनने से, परमेश्वर का वचन को बांटने से लोग कतराते हैं। मगर दोस्तों मैं आपको बता दूं, प्रभु यीशु मसीह के वचनों को आज रोकने की चाहे जितनी भी कोशिशें की जाएं, चाहे परमेश्वर के वचन को रोकने की कितनी भी साजिशें की जाएं, मगर दोस्तों परमेश्वर का वचन हर एक मनुष्य तक पहुंचना जरूरी है और परमेश्वर का वचन हर एक मनुष्य तक जरूर पहुंचेगा, ताकि जब परमेश्वर बादलों पर आए वो बहुत से लोगों को उठा ले जाए। तो दोस्तों आप लोग भी परमेश्वर के वचन को लोगों को शेयर करें, आप इस वीडियो को लोगों को शेयर करें, ताकि जो लोग परमेश्वर को नहीं जानते, जिन लोगों को परमेश्वर के बारे में नहीं पता, वे लोग भी परमेश्वर के बारे में जान सके, परमेश्वर के वचनों के बारे में पता कर सके। तो दोस्तों आप लोग उन लोगों को ये वीडियो जरूर भेजें और दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि आने वाली वीडियो के अंदर हम बहुत सी ऐसी बातों को आप लोगों को बता सकें।